नमस्कार साथियों, एक बार फिर आप सभी का स्वागत है BTC Study Hub. साथियों, आज डीएलएड चतुर्थ सेमेस्टर के अंतर्गत समाजिक अध्ययन विषय के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में चर्चा करेंगे। आइए देखते हैं आज का पहला प्रश्न। चिपको आंदोलन का किस क्षेत्र में महत्वपूर्ण योगदान रहा है? उत्तर है, चिपको आंदोलन का वन बचाओ अभियान में महत्वपूर्ण योगदान रहा है। प्रश्न नंबर दूसरा देखते हैं, जेट वायुधारा किसे कहते हैं? वायुमंडल में बहने वाली तेज हवा जो पश्चिम से पूर्व की ओर बहती है उसे जेट वायुधारा कहते हैं। प्रश्न नंबर तीसरा देखते हैं, अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति कहाँ से प्रारंभ हुई थी? उत्तर है, अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति दस मई अठारह सौ सत्तावन ईस्वी को मेरठ से प्रारंभ हुई थी। प्रश्न नंबर चार है, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना कब हुई थी? उत्तर है, उन्नीस सौ सोलह ईस्वी में। इसी क्रम में प्रश्न नंबर पाँच देखते हैं, जन्म दर किसे कहते हैं? उत्तर है, प्रति हजार जनसंख्या पर जन्म लेने वाले बच्चों की संख्या को जन्म दर कहा जाता है। प्रश्न नंबर छः देखते हैं, खिलाफत आंदोलन क्या था? उत्तर है, भारत में मुसलमान टर्की के सुल्तान को इस्लाम का खलीफा मानते थे। प्रथम युद्ध के बाद ब्रिटिश शासन ने टर्की साम्राज्य का विघटन कर डाला। इससे भारतीय मुसलमान नाराज हो गए, अतः भारतीय मुसलमानों ने खिलाफत आंदोलन शुरू कर दिया। प्रश्न नंबर सात देखते हैं, बहादुर शाह जफर कौन था? उत्तर है, अंतिम मुगल सम्राट और दिल्ली का शासक था। प्रश्न नंबर आठ देखते हैं, सविनय अवज्ञा आंदोलन के प्रमुख कार्यक्रम बताइए। उत्तर है, बारह मार्च उन्नीस सौ तीस को नमक सत्याग्रह की शुरुआत हुई और 6 अप्रैल 1930 को नमक कानून तोड़ा गया। प्रश्न नंबर नौ देखते हैं, श्रीमती एनी बेसेंट मूलतः कहाँ की निवासिनी थी? तो उत्तर है आयरलैंड। अंतिम प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर दस है, उत्तर प्रदेश में मिट्टी का उपयोग किन कार्यों में होता है? उत्तर है, बर्तन बनाने में, सीमेंट बनाने में, ईंट बनाने में। साथियों, आज के टॉपिक में बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद।